हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है। दी सिस्टम ऑफ़ इक्वेशन का हमें सॉल्यूशन बताना है कि कितने हो गए, ठीक है? तो यहाँ पे हमारे पास जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में देखो x square by a square plus y square by b square plus minus z square by c ठीक है? सब में यही टर्म है। तो अगर मैं x square by a square को कैपिटल एक्स पुट कर देता हूँ, y square by b square को कैपिटल वाई पुट कर देते हैं और z square by c square को कैपिटल जेड पुट कर देते हैं, ठीक है? तो ये इक्वेशन हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? X plus y minus z equal to one, x minus z, x minus y plus z equal to one और ये minus x plus y plus z equal to one, ठीक है? यहाँ से अगर हम कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई की वैल्यू निकालें तो कैपिटल एक्स कितना हो जाएगा? डेल्टा वन बाई डेल्टा, ठीक है? कैपिटल वाई कितना हो जाएगा? डेल्टा टू बाई डेल्टा और कैपिटल जेड कितना हो जाएगा? डेल्टा थ्री बाई डेल्टा, ठीक है? डेल्टा की वैल्यू पहले कैलकुलेट कर लेते हैं, तो डेल्टा कितना होगा हमारे पास? डेल्टा हो जाएगा one one minus one one minus one one minus one one and one, ठीक है? इस, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा? रो वन के अबाउट ओपन कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा? Minus one minus one minus one times one plus one, ठीक है, minus one times one and minus one, ठीक है। तो फाइनली यहाँ से आप देखोगे तो कितना आ जाएगा ये माइनस का फोर, ठीक है। तो डेल्टा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई? डेल्टा हो गया हमारे पास माइनस फोर, ठीक है। डेल्टा वन कैलकुलेट करते हैं तो डेल्टा वन क्या होगा? फर्स्ट कॉलम को हमें वन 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 से रिप्लेस कर देना है, बाकी सारा सेम हो जाएगा, one minus one one minus one one and one, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? वन टाइम्स ये भी माइनस टू, ठीक है, minus one times one minus one zero and minus one times one plus one, ठीक है। तो यहाँ से भी वैल्यू कितनी आ जाएगी? माइनस का फोर, ठीक है। डेल्टा टू कैलकुलेट करते हैं, डेल्टा टू कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा वन वन माइनस वन, यहाँ पे वन वन वन, ये minus one one and one, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, ये कितना हो जाएगा? One times one minus one minus one times one plus one and minus one times one plus one, तो यहाँ से भी वैल्यू कितनी आ जाएगी? माइनस का फोर, ठीक है। डेल्टा थ्री कैलकुलेट करते हैं तो डेल्टा थ्री कितना हो जाएगा? डेल्टा थ्री हो जाएगा one one minus one one minus one one, यहाँ पे वन वन वन, ठीक है। यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं, कितना हो जाएगा? One times माइनस टू, ठीक है, minus one times two and plus one times one minus one, तो यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का फोर, ठीक है। तो अगर हम कैपिटल एक्स की बात करें तो कैपिटल एक्स क्या है, डेल्टा वन बाई डेल्टा, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, minus four by four equal to one, ठीक है। कैपिटल वाई कितना हो जाएगा, डेल्टा टू बाई डेल्टा, ये वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, वन, और कैपिटल जेड कितना हो जाएगा, डेल्टा थ्री बाई डेल्टा, ये वैल्यू भी वन हो जाएगी, ठीक है। कैपिटल एक्स की वैल्यू किसके इक्वल है, X square by A square equal to one, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, plus minus A. Capital Y कितना हो जाएगा, Y square by B square equal to one, तो यहाँ से वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, प्लस माइनस बी, और यहाँ से कैपिटल जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, Z square by C square equal to one, तो जेड कितना हो जाएगा, प्लस माइनस सी, ठीक है। यहाँ पे ये हमारे पास एक्स वाई जेड की फाइनल वैल्यू हमारे पास आ गई, ठीक है। इसका मतलब हमारे पास कितने सॉल्यूशन मिल रहे हैं, तो हमारे पास फाइनाइट सॉल्यूशन तो है ही, ठीक है, लेकिन यूनिक नहीं है, ज़्यादा सॉल्यूशन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कौन सा आंसर मैच कर सकते हैं, D option, finitely many solution, ठीक है।